इस बार कलकत्ता की ट्रेनिंग में जो की 15 नौमबर को हो रही है उसमें मैं EMMC IC उठाना फिर रिबॉल करके दोबारा उसे लगाना ये मैं सिखाऊंगा किस तरह से रिबॉलिंग होती है फूरी प्रोसेस किस तरह से होती है वो मैं बताऊंगा आपको EMMC की जो अंदेरी दुनिया है उसके नीचे क्या हो रहा है उसके जो बॉल्स हैं कहां पर जाते हैं कौन से कौन से बॉल्स क्या काम करते हैं उस सभी के बारे में आपको बताया जाएगा सबसे पहले तो रिबॉलिंग करके बताया जाएगा आपको ताकि आप भी IC निकाल सके दोबारा लगा सके और EMMC पिनाउट निकालना EMMC चाहे 4G डेटा वाली हो या 8G डेटा वाली दोनों ही टाइप की जो IC से उसकी रिबॉलिंग करना यह सब कुछ आपको बहुत अच्छे से सिखाय जाएगा और Android Board आपके लिए इतना असान हो जाएगा यह ट्रेइनिंग लेने के बाद कि आप सोचोगे कि Android Board में है क्या सिर्फ यही था कि आपको पता नहीं था कि IC निकालते और कैसे लगाते हैं विकास उसके नीचे सब कुछ चुपा हुआ था इसका मतलब यह होता है कि कलकत्ता की जो ट्रेइनिंग है जो कि 15 नौमबर को होने वाली है वो आपको जरूर एटेंट करनी चीए एटेंट करने के बाद आप ऐसी ऐसी चीजे सिखेंगे जिससे आप डरते थे और जैसे कि पहले ही का जाता है कि डर के आगे जीत है सो मैं आपका वो डर मिठाऊंगा जो डर आपको था इस आईसी को निकाल के फिर दोबारा लगाने में जरूर आईए कलकत्ता की ट्रेंग में आप सभी का स्वागत है वहाँ पर यह ट्रेंग आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा एकसाइटिंग होगी जरूर एटेंड किजी इस ट्रेंग को यह ट्रेंग एटेंड करने पर आपको मेरे थुरू लिखी गई इबुक जो की 100 पन्ने की है वो आपको मुफ्त में मिलेगी जिसकी MRPA 35 पर लेकिन आपको दी जाएगी मुफ्त में यह तो कुछ भी नहीं है ट्रेंग में इतना कुछ है कि आप एंजॉई करोगे यह ट्रेंग को इस बार की कलकत्ता की ट्रेंग में जो की 15 नौवंबर को होने वाली है इसमें हम पैनल रेपेरिंग पे फोकस करने वाले हैं पैनल की रेपेरिंग हम किस तरह से करते हैं और इसमें दी जाने वाली कुछ लाइज जैसे की CKV, HTV, OE इनके सिगनल्स किस तरह से ली जाते हैं और फिर हम जमपर किस तरह से लगाएंगे और कटिंग मेथर्ड मतलब रिपेरिंग, LCD LED पैनल रिपेर, प्रोग्रामिंग EMMC और नॉर्ट फ्लेस विद RT809H प्रोग्रामर एंड UFI बॉक्स तो सीट बुकिंग के लिए अभी कॉल कीजिए मेरा नंबर यहां पर है जो की 9825842502 और जहां पर ट्रेनिंग होने वाली है उसका एड्रेस है होटल ट्रिबो सैनी इन 8 1E डाइमंड हार्बर रोड अलिपूर कॉलकता वेस्ट बेंगॉल इस बार की कलकता ट्रेनिंग में मैं बताने वाला हूँ EMMC IC जो की डेड होती है जो की कोई भी प्रोग्रामर पे काम नहीं करती है उसे रिपेर करने का तरीका EFI box के थ्रू किस तरह से होगा वो फूरा प्रोसेस आपको बताया जाए का इस ट्रेनिंग में हम किस तरह से dead EMMC को फिर से working में ला सकते हैं आप इसमें देख रहे होंगे कि EMMC IC को हम identify करते हैं तो किस तरह से ये देरी लगाता है और बाद में ये command के जो errors आते हैं वो आ जाते हैं ये पूरी जानकारी आपको दी जाएगी ट्रेनिंग के समय एम्मC IC का जब हम NAND टेस्ट करते हैं तो ये जो प्रकार का error message आता है जैसे कि मैं highlight कर रहा हूं यहाँ पर वो किस तरह से आप rectify करेंगे ये IC का fault है और IC के हम EMMC firmware को किस तरह से update करेंगे और ये सबी जानकारी आपको ट्रेनिंग के समय दी जाएगी का ड्रेनिग करेंगे करेंगे की आप किस तरह से कर दो हम वो किस दो हम нам credits किस तरह से करेंगे । ये करेंगे आपमे ये किस में अज़ू को तरह से कुछ है कल पकमक को गर शीज दोत बारत बार, करेंगे ऊवटेफे कCS तरह कर दो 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 झाल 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 झाल